एक चीज ट्रेंड कर रही है जिसके बारे में आरपी ने भी अभी अभी ट्वीट किया है, उसके बारे में मैं बात करना चाहता हूं। यहां पर शुरुआत वीरू की बात करें, गौतम गंभीर की बात करें, तमाम हरभजन सिंह की बात करें, सबने अपने खिलाड़ी को बैक किया यहां पर। और वो बात है मोहम्मद Shami को जिस तरीके से ट्रोल किया जा रहा है। आरपी, क्या कहेंगे आप इस बारे में? ये एक चीज ऐसी है जो शायद रुकनी चाहिए यहां पर।
बिल्कुल सौ प्रतिशत रुकनी चाहिए। इस ट्रेंड का कोई मतलब नहीं है।
हम्म
Shami ने अपना हंड्रेड परसेंट दिया है और इससे पहले भी देश के लिए बहुत कुछ करता है भारत के लिए, क्योंकि मैं जानता हूँ मेरे प्रदेश का ही लड़का है और उसका मैं एटीट्यूड भी जानता हूँ कैसे पूरे हंड्रेड परसेंट एफर्ट के साथ खेलता है।
हम्म
एक दिन होता है आपका कि ऑफ कलर हो जाते हैं, या क्योंकि अगर अगर आप मैच सही से देख रहे हैं और सही से मैच के बारे में आपको परख है समझने की, सिर्फ हार जीत से आप मतलब नहीं रखते, तो आप देखिए कि कितनी चैलेंजिंग कंडीशन थी उस समय जब बॉल गीला हो रहा था, उसके बावजूद काफ़ी एफर्ट मार रहे थे। हाँ, दो चार गलतियाँ हुई उसको रेक्टिफाई कर ले, पर जो ट्रेंड कर रहा है Shami को लेके वो बेहद गलत है, बिल्कुल बंद होना चाहिए।
बिल्कुल। और पाजी, कहीं ना कहीं ये बहुत हर्ट करने वाली चीज है, चुभने वाली चीज है कि हमारे खुद के लोग या पता नहीं कौन है ये ट्विटर पर, वाकई में मुझे तो बहुत शर्म आती है इस बात को कि आप अपने खिलाड़ी को इस तरीके से ट्रोल कर रहे हैं और इस तरीके के कमेंट्स आप करते जा रहे हैं।
ये लोग रुकने वाले नहीं हैं, ये ये मज़े लेते हैं इस इस तरह की चीज़ों से। ये you know imagine नहीं करते कि उन्होंने कितना एफर्ट लगता है खिलाड़ी के लिए जब आप अपने देश के लिए खेल रहे हैं, जब करोड़ों लोग आपसे हर समय एक्सपेक्ट कर रहे हैं।
बिल्कुल
हर दिन एक सा नहीं होता है, क्योंकि जो भी ट्रोल कर रहे हैं ना, उनकी ज़िंदगी में भी ऐसे दिन आए होंगे जहाँ पर कि उनको फेलियर्स मिले होंगे।
बिल्कुल सही कह रहे हैं,
सो, अगर आप अंदाज़ा लगाएं, जो लिख रहे हैं, जो इस तरह से ट्रोल कर रहे हैं उनको, जो उनके बारे में लिख रहे हैं, अगर वो बैठ के सोचेंगे ना पाँच मिनट कि हमारी ज़िंदगी में जब हम नीचे जा रहे थे, अगर हमें और कोई धकेलने लगता नीचे की तरफ तो हमारा क्या हाल होता, तो इस तरह के trolls नहीं आएंगे। सो उसके लिए ये सेल्फ रियलाइजेशन बड़ा ज़रूरी है कि आप लाइफ में हर समय टॉप पे नहीं रह सकते।
बिल्कुल। और जो यहाँ पर हम देख रहे हैं ना सिर्फ मोहम्मद Shami को लेकिन पूरी टीम को जिस तरीके से कल ट्रोल किया गया है, चाहे वो मेंटोर महेंद्र सिंह धोनी की बात करें, कहीं ना कहीं ये जो भावनाओं में बह जाते हैं आरपी, ये चीज जो है कल अगर आप देखें मैच की कंडीशंस देखें, उस मुकाबले में मैं पांच छह ओवर के बाद मुझे समझ में आ गया था कि आज अगर हिंदुस्तान ने ढाई सौ रन बनाए हुए थे ना, वो भी चेज हुआ था, क्योंकि मन्नी पाजी और आरपी जैसे क्रिकेटर्स के साथ बैठ के तो समझ में आ गया था गेंद स्लिप हो रही थी, साबुन की टिक्की की तरह हो गई थी और दिख रहा था गेंद फेंकने की कोशिश कर रही थी, गेंद सामने गिर जा रही थी, टप्पा मिल नहीं रहा था, यॉर्कर मार रहे थे तो फुल टॉस, मेरे को तो समझ में आ गया था। लेकिन जिस तरीके से रिएक्शन आता है आरपी, इसको रोका तो नहीं जा सकता लेकिन समझाया जा सकता है कि भाई
बिल्कुल समझाया जा सकता है। अगर आप देखो समीप और मनीष कि भारत एक बहुत सभ्य समाज का देश है। यहाँ पर हमेशा कभी भी आप किसी भी डिबेट में देखिए क्रिकेटर्स में इंडियन साइड से कभी कोई लाइन क्रॉस नहीं करता, वो एक स्टेप बैक में रहते हैं और वो चीज़ें कभी नहीं बोलते जिससे किसी को आहत हो, किसी की भावनाओं को।
बिल्कुल।
तो मुझे लगता है हमारा जो मेजॉरिटी समाज है वो इसी तरीके कुछ लोग हैं जो इस चीज़ों पर ज़्यादा कि जैसे कि आप देखो, आपको भी सर पता होगा कि हम मैच जब खेलते हैं बाउंड्री से लोग क्या क्या बोलते हैं हम लोग को, कुछ की आवश्यकता नहीं होती, वो एक्चुअली मैच देखने नहीं आते हैं, वो आते हैं हमें पिंच करने के लिए, पर ठीक है क्योंकि हमारा ऐसा कोड ऑफ कंडक्ट है BCCI कि हम रिएक्ट नहीं करते हैं फैंस से, पर ख़राब तो लगता है। तो फैंस को समझना चाहिए कि हम अपने आप को नहीं, एक्चुअली हम किसी देश को रिप्रेजेंट कर रहे हैं और हमारा वर्ल्ड मैप में एक सभ्य समाज के रूप में जाना जाता है कि हमारा डेमोक्रेट कंट्री में जहाँ पे पीस लविंग कंट्री, तो यहाँ पे सब बातें नहीं होनी चाहिए।
ये बेसिकली सेडिस्टिक एटीट्यूड है और आपको बड़े ऐसे लोग मिलेंगे।
हम्म।
सो अगर आप सोचें कि ये रुक जाएंगे trolls आगे आने वाले टाइम में भी,
ये आपने सही कहा, सेडिस्टिक है, दुख में मजा आता है उनको।
मज़ा आता है, किसी किसी का किसी का दुख देख के मज़ा आता है।
हाँ। हम्म।
आप you know वही बात है कि अपने सुख से इतनी खुशी नहीं होती जितने के दूसरे के दुख से होती है।
हम्म।
ये उन लोगों में से है।
बिल्कुल।
सो, इनको इनको I think ignore भी करना चाहिए और इनको माफ़ भी कर देना चाहिए, क्योंकि जो इस तरह की ज़िंदगी बिता रहा है, आप अंदाज़ा लगाएं कि उनकी ज़िंदगी कैसी होगी।
नेगेटिव।
जो दूसरे के दुख में खुश हो रहा है, आप अंदाज़ा लगाएं उनकी मेंटालिटी क्या होगी।
इंडिया टीवी हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।